हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज हम करेंगे क्लास एट का चैप्टर नंबर 14 Factorisation, उसके एक्सरसाइज 14.1 का क्वेश्चन फर्स्ट से स्टार्ट करते हैं। Find the common factor of the given terms. हमें नीचे टर्म्स दे रखी हैं, इनके अंदर से हमने क्या करना है, कॉमन फैक्टर्स जो है वो फाइंड करने हैं। अगर आपने इंट्रोडक्शन वीडियो देखा होगा तो आपको ये सब जो है इजीली और जल्दी समझ में आ जाएगा। तो 12x और 36 के पहले हम फैक्टर्स निकालेंगे, फिर हम इसमें से देखेंगे कॉमन फैक्टर्स कौन से हैं। तो 12x का हमारा क्या फैक्टर बनेगा, 12 का हमारा फैक्टर अगर हम यहाँ पे इसको 12 को करें तो 2 6 जा, फिर 2 3 जा, फिर 3 1 जा, तो क्या फैक्टर बन रहे हैं, 2 into two into three, x है तो इंटू एक्स, ये हमारे 12x के फैक्टर्स बन गए। और 36 का क्या फैक्टर बनेगा, अगर हम 36 को 2 से करेंगे तो 18, फिर 2 से करेंगे तो 9, फिर 3 से करेंगे तो 3, फिर 3 से करेंगे तो 1। तो क्या है, 2 into two three into three, two into two and three into three, ये इसके फैक्टर्स बन गए। अब इसमें कॉमन क्या आ रहा है, दोनों में 2 है और इन दोनों में भी 2 है और इन दोनों में 3 है। तो कॉमन फैक्टर्स जो हो जाएँगे हमारे 12x और 36 के, common factor of 12x and 36 equal 2 into two into three, ये जो है इसके कॉमन फैक्टर हो जाएँगे। तो टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ठीक है, ये इसका आंसर हो जाएगा। सेकेंड है टू वाई और ट्वेंटी टू एक्स वाई। तो टू वाई का हमारा क्या फैक्टर बनेगा, टू वाई का तो सिंपल है, टू इंटू वाई बनेगा। और ट्वेंटी टू एक्स वाई का क्या फैक्टर बनेगा हमारा, टू इंटू इलेवन, आप इसको करके देख सकते हो, इंटू एक्स इंटू वाई, ये हमारा ट्वेंटी, देखो इलेवन टू जा ट्वेंटी टू होता है, इंटू एक्स इंटू वाई, तो ये इसका फैक्टर बन जाएगा। अब इसमें से कॉमन क्या है, दोनों में सिर्फ टू है और दोनों में वाई है, तो common factor of two y and twenty two x y equal two into y, two into y दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, टू वाई, ठीक है। ऐसी थर्ड है फोर्टीन पी क्यू और ट्वेंटी एट पी स्क्वायर और क्यू स्क्वायर। तो पहले फोर्टीन पी क्यू का अगर हम निकालते हैं तो टू इंटू सेवन हमारा फोर्टीन के हो गए फैक्टर, पी इंटू क्यू हो गया, और ट्वेंटी एट पी स्क्वायर और क्यू स्क्वायर का क्या होगा, two into two into seven, two two जा फोर और फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, और पी स्क्वायर है तो पी टू टाइम आएगा और क्यू स्क्वायर है तो क्यू भी हमारा टू टाइम आएगा। तो इसमें कॉमन क्या आ रहा है, टू आ रहा है, दोनों में सेवन आ रहा है और दोनों में क्यू आ रहा है। तो कॉमन फैक्टर क्या हो जाएगा हमारा इसका, हम लिखेंगे common factor of fourteen P Q and twenty eight P square and Q square equal two into seven into P into Q. अब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, फोर्टीन पी क्यू, ठीक है, ये इसका आंसर हो जाएगा।
अब इसका जो है हम फोर्थ देखते हैं पार्ट। तो two x, three x square और फोर। अब टू एक्स के अगर हम फैक्टर देखें तो टू इंटू एक्स बनता है, हम इसके साथ वन भी लिख सकते हैं क्योंकि जो है वन तो सभी का फैक्टर, सब, सब वन के टेबल में तो सभी आते हैं तो वन सबका फैक्टर होता है। ऐसे ही थ्री एक्स स्क्वायर में three into x into x into one और फोर में two into two into one, ठीक है। तो इसमें कॉमन क्या आ रहा है, देखो तीनों में सिर्फ हमारा वन ही कॉमन आ रहा है, तो common factor of two x, three x square, four equal one, यही इसका आंसर है, ठीक है। फिफ्थ देखते हैं इसका, तो है six A B C, twenty four A B square और ट्वेल्व ए स्क्वायर और बी। तो पहले सिक्स ए बी सी, तो इसका क्या होगा, two into three into A into B into C, twenty four A B square. तो ट्वेंटी फोर का क्या होगा, टू, आप करके यहाँ पे देख सकते हो ट्वेंटी फोर का, two into two into two into three, अब ए और बी स्क्वायर है तो बी हमारा टू टाइम आ जाएगा। ऐसे ही ट्वेल्व ए स्क्वायर और बी है तो ट्वेल्व का क्या होगा, two into two into three, A square है तो ए इंटू ए हो जाएगा और बी, ठीक है। आप देख लेते हैं कॉमन क्या क्या आ रहा है इसमें, टू है जो हमारा तीनों में कॉमन आ रहा है, इधर हमारा थ्री भी आ रहा है कॉमन, और इधर हमारा जो है ए तीनों में आ रहा है और बी भी हमारा तीनों में आ रहा है। तो common factor of six A B C, twenty four A B square और हमारा क्या था ट्वेल्व ए स्क्वायर बी, इसका जो कॉमन फैक्टर है two into three A into B, ये कॉमन है तो टू थ्री जा सिक्स, ए और बी को मल्टीप्लाई करेंगे तो ए बी, ठीक है। ये जो है इसका आंसर है। अब है sixteen x cube minus four x square और थर्टी टू एक्स। तो पहले देखेंगे सिक्सटीन एक्स क्यूब का two into two into two into two x into x into x और माइनस फोर एक्स का क्या होगा, माइनस टू इंटू टू, क्योंकि टू को टू से करेंगे तो फोर और माइनस करेंगे तो माइनस फोर आएगा फिर, और एक्स स्क्वायर है तो x into x, thirty two x, two into two into two, two into two और आएगा हमारा एक्स। आप इसको फैक्टर्स करके देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। अब देखते हैं इनमें से जो है वो कॉमन फैक्टर हमारे कौन से निकल रहे हैं। Common factor of sixteen x cube minus four x square और माइनस थर्टी टू एक्स, इसमें से कॉमन हमारा क्या आ रहा है, तीनों में हमारा एक्स आ रहा है, और तीनों में हमारा ये टू आ रहा है और एक और जो है हमारा, अब यहाँ पे देखो हमारा माइनस का टू है ये, ठीक है? तो हमारा जो कॉमन आएगा इसमें, एक तो हमारा ये टू तीनों में कॉमन आ रहा है, ठीक है? एक इधर से ये आ रहा है और एक्स भी हमारा तीनों में कॉमन आ रहा है। एक टू और है जो हमारा इसमें कॉमन आ रहा है, ठीक है? ये हमारा एक और जो है वो कॉमन आ रहा है। तो हमारा क्या आ गया? Two into two into x तो टू टू जा फोर इंटू एक्स कितना हो जाएगा? फोर एक्स तो ये इसका कॉमन हो गया, ठीक है? अब हमारा सेवेंथ है ये, पहले हम करेंगे टेन पी क्यू का। Two into five into P into Q उसके बाद ट्वेंटी क्यू आर का क्या होगा हमारा? Two into two five into Q into R ठीक है? अगर हम ट्वेंटी का करेंगे तो हमें यहाँ पे ये मिलेगा टेन, फिर टू से करेंगे फाइव, फिर फाइव से करेंगे वन, यही है two into two into five. ऐसे ही थर्टी का हमारा है आर पी, तो two into three into five और इंटू are into P. अब तीनों में हमारा क्या कॉमन आ रहा है? तीनों में टू कॉमन आ रहा है, तीनों में फाइव कॉमन आ रहा है और हमारा जो है इसमें कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा। तो common factor of ten P Q twenty Q R thirty R P equal two into five equal ten. ठीक है, ये इसका आंसर हो गया। अब इसका लास्ट पार्ट है एट। इन तीनों का पहले हम देख लेते हैं। फर्स्ट है हमारा three x square y cube, तो इसका हो जाएगा थ्री इंटू एक्स स्क्वायर है तो एक्स इंटू एक्स हो जाएगा, वाई क्यूब है तो y into y into y हो जाएगा, ten x cube y square तो हो जाएगा two into five x into x into x और y into y, six x square y square z, तो टू इंटू थ्री हो जाएगा सिक्स का, और एक्स स्क्वायर है तो एक्स इंटू एक्स और वाई स्क्वायर है तो वाई इंटू वाई और जेड आ जाएगा। क्या कॉमन आ रहा है इसके अंदर से? इसके अंदर हमारा जो है तीनों में एक्स आ रहा है और तीनों में हमारा वाई आ रहा है। कितने टाइम आ रहा है? देखो एक्स हमारा कितनी बार आया, एक तीनों में, फिर से हमारा जो है एक्स एक और कॉमन तीनों में आ रहा है, ऐसे ही वाई जो है हमारा तीनों में कॉमन आ रहा है दो दो बार, ठीक है। तो इसलिए ये हो जाएगा हमारा x into x और y into Y, ये हमारा जो है वो कॉमन आ रहा है। तो x को x से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स स्क्वायर और y को y से करेंगे तो वाई स्क्वायर, तो ये इसका जो है हमारा कॉमन निकल आएगा, ठीक है, कॉमन फैक्टर। तो ये हमारे इसके फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है।
क्वेश्चन नंबर टू करेंगे एक्सरसाइज 14.1 का। इसमें भी हमें क्या करना है? फैक्टराइज करना है। जितनी भी हमें नीचे एक्सप्रेशंस दे रखी है, हमने सिर्फ़ इसको फैक्टराइज करना है। बहुत ही इजी और बहुत ही सिंपल है ये फैक्टराइज करना। फ़र्स्ट है हमारा seven x minus forty two तो इसका Factorisation कैसे होगा? Seven x minus forty two का हमारा Factorisation होगा। Seven into x seven x का Factorisation हो गया। माइनस का साइन है माइनस अब फोर्टी टू का कैसे होगा? अब यहाँ पे फोर्टी टू को करके देख लो यहाँ पे। टू से कर लो ट्वेंटी वन फिर थ्री से सेवन फिर सेवन से वन ठीक है, क्या आया? Two into three into seven तो two into three into seven ये हमारा फोर्टी टू का Factorisation हो गया। ठीक है, अब देखो सेवन है और एक्स है हमारा। तो यहाँ पे यहाँ पे भी सेवन है और यहाँ पे भी तो दोनों में से सेवन क्या आ जाएगा हमारा? कॉमन आ जाएगा। बचेगा क्या इसमें? एक्स बचा और टू थ्री जा सिक्स माइनस का साइन है तो सिक्स आ गया। ठीक है, ये हमारा इसका इस तरीके से हम इसको करेंगे। सेकंड देखो six p minus twelve q तो six p minus twelve q का हम कैसे करेंगे? पहले सिक्स का करेंगे तो कितना क्या आएगा? टू ब्रैकेट नहीं आएगा। टू इंटू थ्री और साथ में क्या है पी तो पी आ जाएगा। बीच में क्या है? माइनस का साइन ट्वेल्व का क्या होगा? Two into two into three two two जा फोर फोर थ्री जा ट्वेल्व और साथ में क्या है? क्यू तो क्यू आ जाएगा। अब इसमें से हमारा कॉमन क्या आ रहा है? देख लेते हैं। टू इधर भी है और इधर भी है और थ्री इधर भी है थ्री इधर भी है। तो टू इंटू थ्री हमारा कॉमन आ गया। बचा क्या हमारा? पी माइनस का साइन उसके बाद हमारा क्या बचा? क्यू ठीक है? साथ में हमारा एक टू और बच गया। तो टू इंटू क्यू आ गया। तो टू थ्री जा क्या हो जाएगा? सिक्स पी माइनस टू को क्यू से करेंगे तो टू क्यू आ जाएगा। ठीक है? इस तरीके से हम इसके फैक्टराइज करेंगे। अब है seven a square minus fourteen a. तो सबसे पहले सेवन ए का करेंगे तो क्या आएगा? Seven into a into a. A square तो ए टू टाइम आ गया, प्लस फोर्टीन का क्या होगा? Two into seven into a. Common क्या है इसमें से हमारा? इसमें दोनों में सेवन भी है और दोनों में ए भी है, तो ये हमारा कॉमन आ गया। बचा क्या? ए प्लस टू बच गया हमारा, वो हमारा इधर आ गया। सेवन को इसे मल्टीप्लाई करेंगे सेवन ए और ए प्लस टू। ठीक है, सिंपल है बहुत। आगे करेंगे अब हम माइनस सिक्सटीन जेड का कैसे करेंगे? पहले सिक्सटीन का करेंगे, minus two into two into two into two, sixteen का इंटू जेड हो गया, साथ में आ गया प्लस ट्वेंटी का क्या होगा हमारा? Two into two into five और जेड क्यूब है तो z into z into z, three time आ जाएगा। ठीक है, अब इसमें से कॉमन क्या है? टू है हमारा इधर और इधर भी हमारा टू है। ठीक है, और इधर कितने टू है? देखो यहाँ पे हमारे दो, दो टू जो है इसमें से हमारे वो कॉमन आ जाएँगे, तो two into two into z दोनों में है तो जेड कॉमन आ गया, बचा क्या हमारा अंदर? माइनस का टू, ठीक है, और मल्टीप्लाई टू, और हमारा बीच में प्लस का साइन है ना, तो यहाँ पे हमारा प्लस का साइन आ जाएगा फाइव और z into z, ये जो है हमारा अंदर बच जाएगा, ठीक है। हमारे यहाँ पे फोर टू थे और यहाँ पे टू थे, ठीक है। तो फोर में से जो दो टू हैं वो हमने यहाँ पर वो कॉमन लिख लिए, बचे हमारे ये दो टू, वो हमने यहाँ पे लिख दिए। उसके बाद प्लस का साइन फाइव और z into z, जो हमारे दो z बच गए वो भी हमने यहाँ लिख लिया। देखो टू टू जा four into z minus two और टू, टू टू जा फोर, माइनस का फोर प्लस फाइव और z को z से करेंगे तो z square आएगा बीच में, ठीक है। अब देखो फोर को z से करेंगे तो फोर z आ जाएगा, minus four plus five z square, ये हो जाएगा। Five x square y minus fifteen x y square, तो इसमें भी हम ऐसे करेंगे, पहले इसका Factorisation कर लेते हैं, four into x into x into y minus fifteen का क्या होगा, three into five, three five fifteen into x y square है तो वाई टू टाइम आ जाएगा। अब इसमें से हमारा क्या कॉमन निकलेगा, कॉमन है हमारा इन दोनों में फाइव कॉमन है और दोनों में हमारा एक्स कॉमन है और दोनों में हमारा वाई कॉमन है। बचेगा क्या हमारा, एक एक्स ये बच जाएगा, माइनस थ्री बचेगा और इंटू वाई बच जाएगा। तो इन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव एक्स वाई हो जाएगा और ये आपस में ये दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे तो एक्स माइनस थ्री वाई हो जाएगा, ठीक है। सेवेंथ देखो, सेवेंथ में क्या है, टेन ए टू, टेन का क्या हो जाएगा हमारा टू इंटू फाइव और ए इंटू ए हो जाएगा, ये इसका Factorisation हो गया, माइनस फिफ्टीन का थ्री इंटू फाइव और b into b, b square है, ठीक है। उसके बाद हमारा प्लस का साइन है, ट्वेंटी का क्या होगा, two into two into five into c square है तो सी इंटू सी हो जाएगा। अब इसमें से कॉमन क्या आ रहा है, देखो तीनों में जो है हमारा वो फाइव है तो फाइव जो है हमारा वो कॉमन आ जाएगा, बाकी जो भी बचेगा सब हम इसको अंदर लिख लेंगे। Two into a into a minus three b into b ये बच गया हमारा, प्लस टू इंटू टू बच गया इंटू सी इंटू सी बच गया हमारा, ठीक है। तो फाइव का तो फाइव ही आएगा हमारा बाहर। अब हम इन तीनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो टू ए स्क्वायर हो जाएगा, माइनस थ्री बी स्क्वायर हो जाएगा, प्लस टू टू जा फोर और सी को सी से करेंगे तो सी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा इसका आंसर हो जाएगा। अब एट में minus four a square plus four a b minus four c a, तो पहले हम इसका Factorisation करेंगे तो क्या आएगा, माइनस टू इंटू टू और a into a, a square इसलिए। अब फोर का फिर से आ जाएगा टू इंटू टू और ए इंटू बी हो जाएगा, माइनस फोर है तो फिर से हमारा हो जाएगा टू इंटू टू और सी इंटू ए, ये सी और ए है ना, तो सी इंटू ए। कॉमन क्या निकलेगा, देखो तीनों में हमारा क्या है, एक, दो, तीनों में हमारा क्या है? टू है, और ये साथ में हमारा, ये भी हमारे तीनों में टू है, तो आ जाएगा हमारा बाहर two into two into a. ये जो हमारा माइनस का है ना, देखो यहाँ पे हमारा माइनस का है तो वो हम अंदर ए के साथ ले लेंगे माइनस, ये जो हमारा माइनस है वो ए के साथ आ जाएगा। ए हमारा इसमें कॉमन तीनों में है तो एक ए तो हमने बाहर ले लिया, एक एक हमारा बच गया। उसके बाद हमारा जो बचा है यहाँ पे बी, ये कौन सा है हमारा प्लस का, तो प्लस का बी आ जाएगा। उसके बाद जो हमारा सी है ये, ये भी हमारा माइनस का है, तो ये हमारा इधर आ जाएगा। तो दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, फोर ए ब्रैकेट में आ जाएगा माइनस ए प्लस बी और माइनस सी, ठीक है, ये इसका आ जाएगा। नाइन्थ हमारा है, इसके पहले हम फैक्टर्स कर लेंगे, x into x y into z plus x y into y z plus x into y और z into z, क्योंकि ये स्क्वायर है, ठीक है। अब इसमें से कॉमन हम देखते हैं x into y into z तीनों में है, ठीक है, और अंदर भी हमारा x plus Y और प्लस z ये बच रहा है, तो तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे एक्स वाई जेड हो जाएगा, अंदर रहेगा x plus y plus z, ठीक है। लास्ट इसका पार्ट है वो देखते हैं, ए पहले इसके फैक्टर्स निकाल लेते हैं, a into x into x into y plus b into x y into y plus c into x into y into z, क्योंकि ये सिंगल सिंगल है, कोई स्क्वायर नहीं, तो एक ही की बारी आ गया, ठीक है। इसमें से कॉमन हमारा क्या निकल रहा है, तीनों में हमारा x है और तीनों में हमारा y है, तो कॉमन आ गया हमारा x plus x multiply x into y common आ गया, बचा क्या हमारे अंदर a into x यहाँ से बचा, यहाँ से बचा हमारा b into Y plus यहाँ से बचा हमारा c into z, ठीक है। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स वाई हो जाएगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ए एक्स हो जाएगा, इन दोनों को बी वाई हो जाएगा और इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो सी जेड हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर टू कंप्लीट हो। क्वेश्चन नंबर थ्री देखेंगे एक्सरसाइज 14.1 का। इसमें हमें क्या करना है, फैक्टराइज करना है, ठीक है। फर्स्ट में हमने कॉमन फैक्टर निकाले, फिर हमने इसका एक्स फैक्टराइज, फैक्टराइज किया इसको, अब हमने इसको भी क्या करना है, फैक्टराइज करना है। तो फर्स्ट है हमारा x square plus x y plus eight x plus eight y. तो सबसे पहले हम इसको फैक्टराइज करेंगे, किस तरीके से करेंगे हम इसको फैक्टराइज। एट एक्स है और साथ में हमारा क्या है, एक्स वाई, ठीक है। तो हम इसको करेंगे रीग्रुपिंग से, जैसे कि हमने इंट्रोडक्शन वीडियो में समझा था कि हम इसमें क्या करेंगे, दो दो ये जो टर्म्स दे रखी है हम इसका रीग्रुप करेंगे। तो पहले x square plus x y का क्या हो जाएगा हमारा, एक्स हमारा जो है वो कॉमन आएगा बाहर और एक्स प्लस वाई जो है वो हमारा अंदर आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद ऐसे ही यहाँ से हमारा एक्स कॉमन आ गया और क्या बचा हमारा x plus sorry x plus y जो हमारा ये बच गया। आप इसमें देखोगे कि ये जो आपके दोनों है ना, ये सेम आएँगे। जितने भी हम क्वेश्चंस करेंगे सब में सेम आएँगे। इससे अगर x plus Y इधर है तो इधर भी आएगा। तो हमारा क्या आ जाएगा? हमारा आ जाएगा x plus Y दोनों में तो वो हमारा कॉमन आ गया और बाकी बचा हमारा क्या? X plus eight इस तरीके से हम इसको फैक्टराइज करेंगे रीग्रुपिंग टर्म से, ठीक है? हमने इसको रीग्रुप कर लिया। आगे भी देखो आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। फिफ्टीन एक्स वाई हो गया, minus six x plus five. अब देखो इसका भी जो है हम इसको रीग्रुपिंग करेंगे तो पहले फिफ्टीन एक्स वाई का क्या करेंगे हम? थ्री एक्स करेंगे और इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे फोर वाई तक। अगर हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे फिफ्टीन एक्स वाई आ जाएगा, माइनस टू करेंगे, थ्री एक्स को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स एक्स आएगा, प्लस अब इसमें हमारा जो है कुछ भी यहाँ पे अगर नहीं है तो हम इसमें यहाँ वन ले लेंगे, ठीक है? तो इसको हम कर देंगे फाइव वाई माइनस टू। अगर मैं इसको इससे मल्टीप्लाई करूँगी वन को इससे तो सेम आएगा। देखो ये दोनों हमारे फिर से सेम आ रहे हैं तो ये हमारा कॉमन आ जाएगा और थ्री एक्स प्लस वन ये हमारा आ जाएगा, ठीक है? यानी कि जो दोनों कॉमन आ रहे हैं, एक हमने वो लेना होता है, एक जो हमारा बाहर ये होता है इसको हम लेते हैं, ठीक है? अब थर्ड वाला देखो, इसमें भी ये दो हैं तो a x plus b x है, तो इसमें हमारा क्या आ गया, एक्स बाहर आ गया और अंदर क्या बचा हमारा, ए प्लस बी माइनस इसमें क्या हमारा y है, y common आ गया तो बचा क्या a, एक में हमारा, इसमें भी हमारा क्या आ रहा है ये, अच्छा हम इसमें जो है प्लस लगाएँगे बीच में, क्यों? क्योंकि अगर हम प्लस माइनस माइनस करेंगे तभी वो माइनस बनेगा, अगर हम माइनस लगा देंगे तो माइनस माइनस वो प्लस हो जाएगा, इसलिए हमें इधर जो है साइन चेंज कर रहा है। अब दोनों में a plus b a plus b हो गया तो ए प्लस बी हमारा कॉमन आ गया और x minus Y भी हमारा इधर आ जाएगा, ठीक है? तो ये थर्ड हो गया। फोर्थ देखते हैं इसका अब हम। फोर्थ में देखो फिफ्टीन, ये दो और ये दो, ठीक है? तो पहले हम ले लेंगे इसको बाहर थ्री क्यू, थ्री क्यू को अगर हम अंदर फाइव पी से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टीन पी क्यू आ जाएगा, फाइव थ्री फिफ्टीन प्लस, अब देखो ये हमारा क्यू है और इधर भी हमारा क्यू है, तो हमने जो इस बार ग्रुपिंग करी है वो इन दोनों की ना करके इसके साथ हमने इसकी ग्रुपिंग करी है और इसके साथ हमने इसकी करेंगे, क्योंकि ये भी क्यू है इधर और इधर भी क्यू आ रहा है। अगर मैं थ्री क्यू को थ्री से मल्टीप्लाई करती हूँ तो थ्री थ्री जा नाइन क्यू आ जाएगा, साथ में अब हम आ जाएगा हमारा प्लस, अब हमारा जो बाहर आएगा फाइव, फाइव थ्री जा, अगर मैं यहाँ पे थ्री लिखती हूँ तो फाइव थ्री जा हमारा क्या हो जाएगा, फिफ्टीन हो जाएगा और प्लस फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव पी आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखो five p three five p three दोनों का सेम आ रहा है, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव पी, तो दोनों का कॉमन आ गया फाइव पी प्लस थ्री और हो गया थ्री क्यू प्लस फाइव, ठीक है। इस तरीके से हमने क्यों किया, क्योंकि इधर भी क्यू था और इधर भी क्यू था। अगर हम इधर लिखेंगे तो थ्री क्यू को अगर मैं यहाँ पे फाइव से मल्टीप्लाई करती तो फिफ्टीन क्यू बन जाता, जबकि हमें फिफ्टीन क्यू यहाँ नहीं चाहिए, सिंपल हमें फिफ्टीन चाहिए, तो हमने इसको इधर कर दिया। अब लास्ट देखो इसका, z minus seven plus seven x y minus x y z.
तो सबसे पहले ये जो है इसको हम करेंगे वन से, क्योंकि इसका किसी के साथ भी ऐसे जो ये नहीं हो रहा। तो एक्स माइनस सेवन को अगर हम वन से करते हैं तो सेम वही आएगा। यहाँ पे जो है अब हमारा है प्लस सेवन एक्स वाई और यहाँ पर है हमारा माइनस एक्स वाई जेड। तो इसमें जो है हमारा दोनों में क्या आ रहा है, एक्स वाई कॉमन आ रहा है। तो यहाँ पे माइनस का एक्स वाई लेंगे और अंदर हम लेंगे यहाँ पे माइनस का सेवन। अब माइनस एक्स वाई को जब माइनस सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस का सेवन एक्स वाई बन जाएगा। यहाँ पे हम लेंगे प्लस का जेड, क्योंकि अगर हम प्लस माइनस माइनस करेंगे तभी हमारा माइनस का एक्स वाई जेड, अगर हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा माइनस का एक्स वाई जेड आएगा। ठीक है, अब इसके अंदर जो है हमारा दोनों जो है वो सेम आ रहा है। पॉजिटिव हमारा जेड है इधर भी इधर भी, नेगेटिव हमारा सेवन है और इधर भी और इधर भी। तो हमारा कॉमन आ गया जेड माइनस सेवन, ये लिख लोगे, और साथ में x minus one minus x y, ठीक है, ये आ जाएगा। देखो ये दोनों हमारा सेम ही है, बस इसके आगे प्लस का साइन नहीं है, लेकिन है ये पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव है, ये सेवन नेगेटिव है, ये भी नेगेटिव है। तो ये इसका जो है वो आंसर हो जाएगा। यहाँ पे हमारा जो एक्सरसाइज है 14.1 वो कंप्लीट हो जाती है। होपफुली आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा। वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.